Shree Shivay Namastubhyam. हर हर महादेव। आप सबको पता है 9 जनवरी को है मंगलवार की भौम प्रदोष का बहुत ही विशेष सा, बहुत ही सुंदर सा दिन। आपको करना मात्र है एक उपाय जो कि आपकी मनोकामना बहुत दिनों से अधूरी है, पूरी नहीं हो पा रही है, तो इस उपाय को करेंगे। पूज्य गुरुजी की कथा से सुनकर आपको बहुत अच्छे से समझाने की कोशिश करूंगा। उससे पहले वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर देना। देखो स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा बेलपत्र, आपको एक बेलपत्र की जरूरत होगी, ठीक है। एक बेलपत्र लेना और लाल चंदन लेना, ठीक है। लाल चंदन लेना या फिर पीला चंदन ले लेना। और उस लाल चंदन से क्या करना है, जो ऊपर का ये पत्ता आपको दिख रहा है बीच वाला, इस पर आपको ओम बनाना है, ठीक है। और इस जो नीचे का लेफ्ट साइड वाला है यहां पर आपको नमः लिखना है। और यहां जो आपको साइड दिख रहा है ये वाला, इस पत्ते पर यानी कि राइट साइड वाले पत्ते पर आपको शिवाय लिखना है। फिर से बता रहा हूं, जैसा कि स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा, इस वाले पत्ते पर यानी सबसे ऊपर पत्ते पर ओम लिखना है, लेफ्ट वाले पत्ते पर आपको नमः लिखना है और राइट वाले पत्ते पर आपको शिवाय लिखना है, ठीक है। इतना लिखना है। लेकिन आपको कहां पर बैठकर लिखना है? ये जो बेल का पेड़ जो भी आपके घर के आसपास हो उसकी छांव में बैठकर के लिखना है। अगर बेल का पेड़ आपके पास बड़ा नहीं है तो बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं है। आपके घर में जो भी छोटा पेड़ हो, गमले में आपने लगाया है, उसके पास बैठ करके आप ओम नमः शिवाय उस एक बेलपत्र के ऊपर आप लिख देंगे, ठीक है। लिखने के बाद क्या करेंगे, उस बेलपत्र को इस बेल के जड़ में एक बार टच कराना है। जो बेलपत्र की जड़ होगी ना, उसमें एक बार आप टच करा लीजिएगा। और टच कराने के बाद जो भी महादेव का शिवलिंग आपके घर के सबसे नजदीक हो, वहां पर जाकर के अपनी कामना कहते हुए महादेव की शिवलिंग के ऊपर इस जगह पर समर्पित कर देंगे। और एक चीज का विशेष ध्यान रखिएगा, मनोकामना पूर्ति के लिए आपको इस काम को करना है तो आप जिस साइड खड़े होकर के बेलपत्र को चढ़ाएंगे उसकी डंडी आपकी तरफ होगी और आपको बेलपत्र पर ओम नमः शिवाय बेलपत्र के सीधे साइड में लिखना है। समझ रहे हो ना, जो चिकना साइड होता है उस साइड में लिखा हुआ हो, और आपको जो चढ़ाना है वो ओम नमः शिवाय शिवलिंग के ऊपर टच हुआ हो, उल्टा भाग ऊपर हो, जैसा कि स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा। इसी तरीके से आपको शिवलिंग पर चढ़ाना है। यकीन मानिए, ओम नमः शिवाय का जो पत्ता लिखा जाता है उसका बहुत बड़ा योग माना जाता है। और अगर आप प्रदोष के दिन ऐसा करते हैं तो उसकी तो बात ही अलग है। करके देखिएगा, आपकी सारी इच्छाएं पूरी जरूर होंगी।
सुबह करना चाहो सुबह कर लो, शाम को करना चाहो तो आप शाम को कर सकते हैं। ठीक है, वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक जरूर करना, क्योंकि बहुत मेहनत से गुरुजी का ये उपाय आपके लिए लाता हूं। कुछ पूछना हो, समझ में नहीं आया हो तो नीचे कमेंट में पूछ सकते हो। आप जो भी लोग आवाज पहली बार सुन रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Shree Shivay Namastubhyam, हर हर महादेव।